फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं पालक आलू की सूखी सब्ज़ी। ये सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार होती है। इस सब्ज़ी में हम किसी भी सूखे मसाले का यूज़ नहीं करेंगे। ये सब्ज़ी बहुत ही सिंपल तरीके से बनाएँगे। सर्दियों के मौसम में पालक हफ्ते में एक से दो बार तो ज़रूर बन जाती है घरों में। चलिए चलते हैं हम अपनी रेसिपी की तरफ। मैंने सब्ज़ी बनाने के लिए 250 ग्राम पालक ली है। पालक के मोटे मोटे डंठलों को काट के अलग कर दिया है। मैंने पालक को बहुत ही अच्छी तरह से धोया है। आप भी पालक को अच्छी तरह से धोएं क्योंकि पालक में बहुत ही ज़्यादा रेत और मिट्टी होती है। मैंने कम से कम तीन से चार बार इसे पानी से धो के निकाल दिया है और एक बास्केट में रख देती हूँ ताकि इसका पानी निकल जाए। जैसे ही हल्के से पत्ते ड्राई हो जाएंगे मैं इन सब्जी को काट लेती हूँ। साथ में मैंने दो टमाटर ले रखे हैं और दो हरी मिर्ची। अगर आप मिर्ची ज़्यादा खाते हैं तो और ज़्यादा मिर्ची डाल लीजिए। हम पालक को काट लेते हैं। मैंने पालक को बहुत बारीक नहीं काटा, मैंने रफली चॉप किया है। पालक बहुत आसानी से ही गल जाता है। मैंने साथ में इसमें जो आलू ले रखे थे ना, मैंने उन्हें भी धुल के छील के अच्छे से ले लिया है। अब मैं उन आलू को काट लेती हूँ। आलू को मैं बहुत बड़े टुकड़ों में नहीं काटूंगी, मीडियम टुकड़ों में काट के तैयार करूँगी। आलू और पालक कट के रेडी हो गए हैं। अब हम सब्जी में तड़का लगाने के लिए चलते हैं। सब्जी में हम लहसुन का तड़का लगाएंगे, इसलिए मैंने छः सात लहसुन की कलियों को छील के रफली चॉप कर लिया है। मैंने गैस को ऑन कर दिया और कढ़ाई को रख दिया। साथ में मैंने उसमें थोड़ा सा सरसों का तेल ऐड कर दिया। ये सब्जी सरसों के तेल में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। अब तेल हमारा गर्म हो गया है, हम उसमें लहसुन की रफली चॉप लहसुन डाल देते हैं। जैसे ही लहसुन का कलर हमारा चेंज होने लगा है, अब हम उसमें आलू और पालक डाल देते हैं जो हमने काट के रखी थी। सारी सब्जी ऐड कर दी है। अब मैं उसमें तो आधा चम्मच नमक ऐड कर रही हूँ। नमक आप अपने स्वाद अनुसार यूज़ करिए। नमक ऐड करने के बाद मैंने जो हरी मिर्ची ली है, अब मैं उन्हें काट के इसमें डाल देती हूँ। मैंने दोनों हरी मिर्च काट के डाल दी है। मैंने केवल दो ही मिर्च इसलिए ली है क्योंकि मेरी हरी मिर्च थोड़ी तीखी है। आप नमक और मिर्च अपने स्वाद अनुसार डाल लें। इस सब्जी में हम कोई भी मसाले यूज़ नहीं कर रहे हैं ना, तो आप मिर्च और नमक का बैलेंस अच्छे से रखें क्योंकि इससे ही सारा टेस्ट आएगा। अब सब्जी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद हम इसे दो से तीन मिनट के लिए ढक करके छोड़ देंगे क्योंकि पालक से बहुत ज़्यादा पानी रिलीज़ होगा ना, तो ये ऑटोमेटिकली पकेगा। दो से तीन मिनट हो गए, आप देख सकते हैं पालक का पानी थोड़ा थोड़ा सूख गया है। अब मैं इसमें टमाटर काट के डाल देती हूँ। टमाटर डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद फिर दो से तीन मिनट के लिए ढक कर के छोड़ देंगे। दो मिनट हो चुके हैं, आप देख सकते हैं सब्जी कितनी अच्छी तरीके से पक रही है। पालक का पानी भी काफ़ी कम हो चुका है और हमारे आलू भी गल गए। अभी टमाटर को भी हमें थोड़ा सा गलाना है, तो हम इसे एक मिनट के लिए और ढक देंगे। ढकने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और देखेंगे कि इसका सारा पानी सूख जाए। सूखने के बाद हम गैस को थोड़े तेज़ कर देंगे। तेज़ आंच में इसे अच्छे से भूनेंगे। सूखी हुई सब्जी को अगर हम भूनते हैं ना, तो इसका स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाता है।
सब्जी बन के रेडी हो चुकी है। अब हम इसे एक सर्विंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। सब्जी देखने में जितनी अच्छी लग रही है उससे ही भी ज़्यादा ये टेस्टी है। इस सब्जी को आप एक बार ज़रूर बनाएं। आपको मेरी सब्जी की रेसिपी कैसी लगी हो मुझे फीडबैक में ज़रूर बताएं। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दें। Thank you.